गाइस आज हम chapter number thirteen section and mid formula इसके एक्सरसाइज थर्टीन सी कंप्लीट करेंगे। इसमें हमने एक्सरसाइज, इसका इंट्रोडक्शन और इसके exercise A and B complete कर चुके हैं हम ऑलरेडी। ओके, अगर आपको देखना है, अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो उसको उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हमने प्ले लिस्ट का link serial serial wise given किया है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एवरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। किसी भी वीडियो अगर आपके आप हमारी किसी भी वीडियो पर जाते हैं तो उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी चैप्टर्स का, उस क्लास के सभी चैप्टर्स के, क्लास टेंथ के, नाइन्थ के सभी चैप्टर्स का क्या हुआ, सीरीज वाइज क्या दिया हुआ है, आपको लिंक दिया हुआ है उनके प्लेलिस्ट का, तो उनको आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हम चैप्टर जो थर्टीन है इसमें हम लास्ट हमारी एक्सरसाइज थर्टीन सी ये रह गई हमारी, ये रिमेनिंग है अभी, तो इसको आज कंप्लीट करेंगे हम। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। ये भी सिमिलर ही क्वेश्चन है जैसे हमने ए और बी में किए हैं, तो इसको करेंगे हम, लेकिन हम आपको सभी क्वेश्चन कराते हैं, कंप्लीट सॉल्यूशन देते हैं, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं होता हमारी वीडियोज़ में, तो इसीलिए हम इसको भी कंप्लीट कराएंगे आपको। तो यहाँ पर है given triangle A B C in which A B C given है हमारा, एंड कह रहा है कि a point P lies on B C such that B P ratio P C three ratio two है, find the length of the line segment A P. Okay, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, एक triangle A B C given है हमारे पास, ट्राइंगल ए बी सी। इस ट्राइंगल ए बी सी में क्या कह रहा है, ये ए है इसमें फोर कॉमा फोर, बी कितना है इसमें, बी है zero comma five and C given कितना किया है फाइव कॉमा टेन, ये गिवन किया है। इसमें कह रहा है कि एक पॉइंट पी जिस कितना है फाइव कॉमा टेन, ये कह रहा है कि एक पॉइंट पी है जो लाइज करता है बी सी पर, बी सी पर एक पॉइंट पी लाई करता है यहाँ पर। ओके, और ये पी पॉइंट इस लाइन बी सी को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है कि बी पी और पी सी का रेशियो थ्री रेशियो टू है। <clears throat> Given क्या है इसमें हमारा कि बी पी और पी सी का ratio, B P ratio P C ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, कितना थ्री रेशियो टू। इसका मीन्स बी पी कितना है थ्री एंड ये कितना है टू। अब ये कह रहा है कि find the length of A P, A P line segment की लेंथ फाइंड करनी है। सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल। कैसे सिंपल है कि ए पी की लेंथ हम तब फाइंड कर सकते हैं जब हमारे पास ये पी पॉइंट हो, और पी पॉइंट हम फाइंड कर सकते हैं सेक्शन फॉर्मूला से। सेक्शन फॉर्मूला किया था हमने कि इस पॉइंट को अगर हम एक्स कोमा वाई लेट कर लेते हैं, ओके, इसको हम एक्स वन वाई वन, इसको x two y two let कर लेते हैं, तब हमारा सेक्शन फॉर्मूला क्या कहता है, तो सेक्शन फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं इसमें, तो इनको हम क्या कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं, जैसे हम एम वन और एम टू। तो सेक्शन फॉर्मूला के अकॉर्डिंग x की वैल्यू क्या होगी, तो सेक्शन फॉर्मूला के अकॉर्डिंग x की वैल्यू क्या होती है हमारी, x is equals to होता है M one x two, M one x two plus M two x one, ये तो होता है हमारा एम टू एक्स वन, और divide by M one plus M two.
ये होता है हमारा सिंपल। ऐसे अगर हमें y की वैल्यू चाहिए तो y की वैल्यू आप कैसे फाइंड करोगे, y is equals to क्या होगा, y is equals to होगा एम वन वाई टू, इस बार y वाली वैल्यू लेंगे हम, M one y two plus M two y one, M two y one और divide by M one plus M two. Okay, solve करेंगे इसको, x की वैल्यू फाइंड करेंगे, एम वन की वैल्यू थ्री है हमारे पास, एक्स टू एक्स टू की वैल्यू ये है five plus M two M two की वैल्यू ये है two, x two oh sorry x one x one की वैल्यू ये है zero divide by M one और एम टू का sum three plus two. Okay, तो x is equals to क्या होगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन प्लस ये टू इंटू जीरो जीरो और ये थ्री प्लस टू फाइव, ये कितना हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन फाइव और ये हो जाएगा थ्री। ओके, now अब हम क्या करेंगे, y is equals to M one M one की value three, y two y two की वैल्यू कितनी ten plus M two M two की वैल्यू कितनी two, y one y one की वैल्यू कितनी five, divide by M one plus M two करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री प्लस टू। सोल्व कर लेंगे इसको भी हम, कितना आ जाएगा ये ये तो थ्री आ गया हमारे एक्स की वैल्यू, ये थ्री टेन से थर्टी प्लस टू फाइव ज़ा टेन, थ्री और टू फाइव, ये कितना हो जाएगा फोर्टी डिवाइड बाय फाइव और ये हो जाएगा एट। तो इसका मीन्स ये पी पॉइंट है, ये पी पॉइंट आ गया हमारा क्या three comma eight, P point ये आ गया हमारा three comma eight. A point है हमारे पास, लेंथ ऑफ ए पी चाहिए आपको, तो बस आप इसको x one y one let कर लो या इसको कर लो, किसी को भी कर सकते हो। तो अगर हमने इसको x one y one let किया, इसको आप x two y two let करेंगे। इसके अकॉर्डिंग अगर हमें ए पी या पी ए फाइंड करना है तो वो क्या होगा हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला से सोल्व हो जाएगा। डिस्टेंस फॉर्मूला बताया था हमने आपको कि डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है हमारा, x two minus x one, x two minus x one का होल स्क्वायर, ये तो हमने नाइन्थ में ही कर लिया था डिस्टेंस फॉर्मूला। ओके, और ये y two minus y one नहीं देखा है आपने, डाउट है कुछ डिस्टेंस फॉर्मूला से रिलेटेड तो क्लास नाइन्थ की वीडियो आप देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पर कितना होगा हमारा एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू है फोर माइनस एक्स वन की वैल्यू क्या है three whole square plus y two की वैल्यू क्या है minus four minus y one की वैल्यू क्या है एट होल स्क्वायर। ओके, फिर सोल्व करेंगे इसको, four minus one one whole square plus minus four minus eight minus twelve whole square. Okay, now one ये ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, ये कितना हो जाएगा under root one forty five, one forty five factor करते हैं अगर हम, वैसे तो ऐसे भी ये ठीक है हमारा आंसर, लेकिन फैक्टर करके हम इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं अगर, तो इसमें फाइव से कैंसिल हो रहा है, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव नाइन ज़ा ये ट्वेंटी नाइन, तो इसका मीन्स दोनों प्राइम नंबर है, या फिर कह सकते हो पेयर बन ही नहीं रहे हैं इसके, तो ये वन फोर्टी फाइव ही रहेगा। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा। तो ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन भी करेंगे इसमें, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
ये कर सकते हो। इससे आगे अगर इसकी वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है तो इसकी वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, ये क्या लगाएंगे इसमें डिवीजन मेथड। इसके लिए मैंने आपको सेपरेट वीडियो बनाई हुई है डिवीजन मेथड, आप देख सकते हो कि किस टाइप से हम डिवीजन मेथड से वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। ओके, तो इसको आप कर लेना। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करेंगे इसका। नेक्स्ट में देखो बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन है कि A B are two fixed point, find the coordinates of the point P in A B such that three of P B equals to A B also find, क्या करना है आपको, also find coordinates of some other points Q in A B such that A B equals to six of A Q. Okay, ये करना है आपको। तो अब इसको देखो हम थोड़ा सा समझ लेते हैं क्या कह रहा है ये कि आपको सबसे पहले ए बी एक टू फिक्स्ड पॉइंट लेने हैं, मतलब एक लाइन सेगमेंट बना लेनी है इनसे आप कि A B two fixed point ले रहे हो, इनको ज्वाइन करते हो तो एक लाइन सेगमेंट होगा हमारा। लाइन सेगमेंट मीन्स लाइन का पार्ट, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन होती है इनफाइनाइट लेंथ की, लेकिन लाइन सेगमेंट किसे कहते हैं हम, लाइन के एक पार्ट को। तो हमने एक लाइन का एक पार्ट लिया है क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन का ही पार्ट है, ट्वेंटी और टेन कोमा माइनस ट्वेंटी, ये टू फिक्स्ड पॉइंट है। इस पर कोई पी पॉइंट लाई करता है जिसमें कह रहा है कि three of P B three of P B equals to A B है। तो इसका मीन्स रेशियो कैसे फाइंड करेंगे, रेशियो ऐसे फाइंड करेंगे कि पी बी ए बी को नीचे लेके आएंगे, ए बी यहाँ पर वन बचेगा और यहाँ ये वाला थ्री इधर आ जाएगा डिवाइड में। तो इसका means P B P B और ए बी का रेशियो वन रेशियो थ्री है, पी बी वन है और ये ए बी कितना है, थ्री है, ए बी कितना गिवन कह रहा है, ये थ्री है। तो इसका मीन्स ये कितना हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, सिंपल है। तो ये वन रेशियो टू हो गया हमारा सिंपल। अब हम इससे क्या कह रहा है कि पी को find the coordinates of P, तो पी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड कर लेंगे कैसे, अगर हम इसको एक्स कोमा वाई लेट करेंगे और ये हमारा एम वन है, ये हमारा एम वन है और ये हमारा एम टू है, और इसको हमने एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू लिया है। तो कैसे करते हैं देखो एक्स की value find, x is equals to होता है M one x two, M one x two, हमेशा फॉर्मूला लिखना है सबसे पहले, plus M two x one, M two x one, x वाली वैल्यू में सभी एक्स वाली वैल्यूज होंगी, ऐसे याद रख सकते हैं हम इसको, M two x one divide by M one plus M two, M one plus M two, ये हो गया हमारा सिंपल। ऐसे ही अगर हम y find करना है तो y के लिए M one y two, M one y two plus M two y one, M two y one divide by M one plus M two. Now अब इसको सोल्व करेंगे, x equals to M one, M one की वैल्यू क्या है two, x two, x two की वैल्यू क्या है टेन, प्लस एम टू की वैल्यू क्या है टू, सॉरी एम टू की वैल्यू क्या है वन, एक्स वन की वैल्यू क्या है twenty divide by M one plus M two कितना होगा टू प्लस वन। सोल्व करेंगे इसको, कितना हो जाएगा ये, सोल्व करेंगे तो आएगा ट्वेंटी और ये प्लस ट्वेंटी और डिवाइड बाय थ्री, ये कितना हो जाएगा forty divide by three. Mix fraction में भी लिख सकते हैं आप, मिक्स फ्रैक्शन में हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन और one upon three. And y को अगर हम सोल्व करें तो वाई क्या होगा एम वन, एम वन की वैल्यू टू है तो टू, वाई टू की वैल्यू कितनी है minus twenty plus M two की वैल्यू कितनी है, एम टू की वैल्यू है वन, वाई वन की वैल्यू कितनी है हमारी, वाई वन की वैल्यू है ज़ीरो और divide by M one plus M two. Y is equals to कितना minus forty plus zero divide by three, तो ये कितना आ रहा है minus forty divide by three, या फिर इसे माइनस में कह सकते हो, माइनस में thirteen one upon three. Okay, coordinates किस फॉर्म में दिए हैं हमें, तो कोऑर्डिनेट्स दिए हैं हमें किस फॉर्म में, तो ये है हमारे फोर्टी फॉर्म में, मतलब इसी इसी फॉर्म में दे रखे हैं ये कि फोर्टी अपॉन थ्री और minus forty upon three. Okay, ये हमारे पास दूसरी बुक भी है, तो इसमें हमें कोऑर्डिनेट्स दिए forty upon three minus forty upon three. तो बस इस फॉर्म में ऐसे लिख सकते हो, ऐसे मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकते हो। पी पॉइंट आ गया। अब ये आगे क्या कह रहा है देख, देखते हैं कि आगे क्या फाइंड करना है हमें। आगे कह रहा है कि ऑल्सो फाइंड, ऑल्सो क्या फाइंड करना है हमें, also find coordinates of the of some other point Q in A B. A B पर एक पॉइंट क्यू है such that A B equals to six of A Q. A B पर एक अदर पॉइंट है हमारा क्यू, ठीक है, जिसमें कह रहा है कि ए बी इक्वल्स टू क्या है सिक्स ऑफ ए क्यू है। तो इसको भी बिल्कुल सेम ऐसे ही करना है हमें कि अगर हम ए बी ये वाली लाइन ले रहे हैं, ये ए है हमारा twenty comma zero and B है हमारा टेन कोमा माइनस ट्वेंटी, और क्यू पॉइंट लेना है हमें यहाँ पर कोई, इसके कोऑर्डिनेट्स हमें फाइंड करने हैं। लेकिन इसने क्या कहा है कि A B is equals to six of A Q है, A B is equals to six of A Q है। इसका मीनिंग क्या है कि ए बी और ए क्यू का रेशियो कितना है सिक्स रेशियो वन है। मीन्स ए बी पूरा कितना है सिक्स है और ए क्यू कितना लेंगे हम वन, तो इसको हम लेट कर लेंगे कि ये वन और ये पूरा रेशियो सिक्स है तो इसको हम फाइव लेट करेंगे। ओके, तो एम वन और एम वन ये हो जाएगा और एम टू ये हो जाएगा, इस टाइप से लिख सकते हैं इसको हम। अगर आपको बताना है कि भाई ये बी बी क्यू कैसे आया है, तो बी क्यू कैसे आया हमारा, B Q is equals to होगा A B minus A B minus कितना A Q, A B minus A Q, A B minus A Q करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा six minus one, A B क्योंकि हमारा सिक्स है, ए बी हमारा सिक्स है और ये वन, तो ये आ जाएगी वैल्यू वो फाइव आ जाएगी, तो इसको हम फाइव ले लेंगे। ये रेशियो है हमारा, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। ओके, ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, आप इन्हें एम की फॉर्म में भी ले सकते हो।
ओके, कैसे कि आप ए बी को एम लेट कर लो, कि ए बी को सिक्स एम लेट कर लिया आपने, कि ए बी को सिक्स एम लेट कर लिया, इसको वन एम लेट कर लिया, तो आप क्या करोगे six m minus one m करोगे तो फाइव एम आएगा। अब हम अगर ए क्यू और किसका रेशियो देखें, A Q and B Q का अगर हम रेशियो देखें तो ए क्यू कितना आ गया हमारा, ए क्यू है हमारे पास पहले से ऑलरेडी गिवन वन एम या सिंपल वन एम कह सकते हैं, और ये फाइव एम कैंसिल हो जाएगा। देखो और कितना रेशियो आ रहा है, वन रेशियो फाइव, तो ये तो लिया हमने ए ए क्यू का रेशियो वन और क्यू बी का रेशियो फाइव। ओके, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे इसमें सोल्व कर लेंगे इसे। तो x is equals to m one x two, इसको अगर हमने एक्स वन वाई वन और इसको x two y two let किया क्या होगा, तो फिर हमारे पास तो यहाँ पर हो जाएगा m one x two plus m two x one और divide by m one plus m two. Solve करेंगे x के लिए, एम वन की वैल्यू वन, एक्स टू की वैल्यू कितनी टेन, प्लस एम टू की वैल्यू फाइव, एक्स वन की value twenty, divide by m one plus m two one plus five. Okay, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी टेन प्लस फाइव टू ज़ा ten, hundred divide by six, कितनी आएगी value one hundred ten divide by six, cancel हो रहा तो कैंसिल कर सकते हैं, जैसे टू से कैंसिल हो रहा है, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट ज़ा टू टू फाइव ज़ा टेन और टू फाइव ज़ा टेन और टू थ्री टू थ्री ज़ा सिक्स। वाई के लिए सोल्व करेंगे अगर हम, वाई is equals to क्या होगा m one m one y two plus m two y one divide by m one plus m two. M one की वैल्यू आपको पता है वन, वाई टू की वैल्यू है minus twenty plus m two की वैल्यू है फाइव एंड वाई वन की वैल्यू क्या है, बस सोल्व करना है। तो क्वेश्चन हमने बहुत ही मतलब मैनी टाइम्स रिपीट कर चुके हैं हम इनको, बार बार इसी टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इनको तो आपको बिल्कुल भी मिस्टेक करनी नहीं है इसे करने में। तो y is equals to minus twenty और ये प्लस जीरो और divide by six, y equals to आ रहा है हमारा minus twenty divide by six, cancel करेंगे टू से तो माइनस टेन अपॉन थ्री ये आ जाएगी वैल्यू। तो क्यू की वैल्यू क्या आ रही है हमारी, क्यू की वैल्यू आ रही है fifty five upon three and minus ten upon three, ये वैल्यू आ रही है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, करेक्ट है बिल्कुल, fifty five upon three minus ten upon three. Okay, now next करेंगे इसमें अब हम नेक्स्ट को नेक्स्ट पार्ट है हमारा इसका। देखो next question third, question number third में कह रहा है कि A B C are the vertices of the triangle A B C. तो ट्रायंगल ए बी सी अगर हम ड्रॉ करते हैं यहाँ पर ट्रायंगल ए बी सी, तो क्या होगा, ए की value minus eight comma zero, B की value six comma sixteen zero comma sixteen, C की value zero comma zero. Are the vertices of a triangle A B C. Point P lies on A B, point P lies on A B, A B पर पॉइंट पी लाई करता है, and Q lies on A C, and Q lies on A C, A C पर क्यू लाई करता है।
Such that A P और पी बी, ए पी और पी बी का रेशियो कितना गिवन क्या है, three ratio five. A P का थ्री है और पी बी का फाइव, यही तो कह रहा है ये कि A P ratio P B कितना है, थ्री रेशियो फाइव। तो ए पी की वैल्यू हम थ्री ले लेंगे और पी बी की वैल्यू हम five. And A Q ratio Q C ये कह रहा है कितना, ये भी थ्री रेशियो फाइव कह रहा है। ओके, तो आपको शो करना है कि पी क्यू जो लेंथ है वो किसके इक्वल है, three by eight of B C के लेंथ के इक्वल है। ऐसा हम कैसे शो करेंगे बताओ। इसको शो करने के लिए सिंपल आपको पी क्यू और बी सी की लेंथ फाइंड कर लेनी है, बस हो जाएगा ये। क्यों? क्योंकि हम लेंथ से इनका कंपैरिजन करके दिखाएंगे। बी सी की वैल्यू जो आएगी उसको three by eight B C के इक्वल दिखाएंगे, पी क्यू की वैल्यू को three by eight B C के इक्वल दिखाएंगे। कैसे? सबसे पहले हम पी और क्यू पॉइंट पॉइंट फाइंड करते हैं। तो अगर हम पी पॉइंट फाइंड कर रहे हैं फोर पॉइंट पी, इसके लिए हम देखो इसको एम वन एम टू इसको लेट कर सकते हो, किसी को भी कर सकते हो, एम वन एम टू इसको कर सकते हो, इनको x one y one let कर सकते हो, तो इसको x two y two let करेंगे। इसके लिए एक्स की वैल्यू क्या होगी, इसके लिए एक्स की वैल्यू होगी क्या, M one x two M one x two plus M two x one और divide by M one plus M two. Solve करेंगे अगर हम इसे, एम वन की वैल्यू फाइव ले रहे हैं हम, ठीक है, इसको हम क्या ले रहे हैं एम वन, एम वन की वैल्यू फाइव, एक्स टू की value minus eight plus M two की वैल्यू थ्री, एक्स वन की value zero divide by M one plus M two कितना हो जाएगा फाइव प्लस थ्री, ये जाएगी एक्स की वैल्यू माइनस फोर्टी और ये प्लस जीरो और ये फाइव फोर थ्री एट, तो हो जाएगा एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो हो जाएगा माइनस का फाइव। ओके, वाई के लिए वाई is equals to करेंगे अगर हम, वाई is equals to क्या होगा M one M one x two M one y two sorry y है ना वैल्यू, तो वाई टू वैल्यू आएगी plus M two y one, M two है तो ये वाला वाई लेंगे वाई वन और divide by M one plus M two, क्या आ जाएगी वाई की वैल्यू, एम वन की वैल्यू फाइव है एंड वाई टू कितना है हमारा, वाई टू है ये ज़ीरो। तो सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल बिल्कुल डरना नहीं है। वाई टू एम टू की वैल्यू कितनी है हमारी थ्री है एंड वाई वन कितना है हमारा, वाई वन है sixteen, divide by M one plus M two करेंगे तो फाइव प्लस थ्री करेंगे, कितना हो जाएगा ये ये ज़ीरो हो जाएगा, प्लस सिक्सटीन थ्री से कितने होते हैं फोर्टी एट होते हैं, फाइव थ्री एट, क्या फोर्टी एट कैंसिल हो जाएगा एट से, यस सिक्स टाइम्स में हो रहा है, तो y की वैल्यू आ गई सिक्स, यहाँ पर x की वैल्यू आ रही माइनस फाइव, तो p point आ गया हमारा क्या, तो p point आ गया हमारा क्या माइनस फाइव कॉमा सिक्स। ऐसे q point find करेंगे, q के लिए फिर हम इसको एम वन और इसको एम टू लेट कर रहे हैं अगर, तो इसको एक्स वन वाई वन लेंगे। ओके, इसको एक्स वन वाई वन लेंगे हम, यहाँ पर करेंगे इसको सोल्व। पॉइंट की किसके लिए, क्यू के लिए। क्यू के लिए एक्स की वैल्यू क्या होगी, M one x two, direct कर रहा हूँ इस बार मैं फॉर्मूला नहीं लिखूंगा, एम वन, तो यहाँ पर एम वन की वैल्यू फाइव, एम वन के साथ क्या लेते हैं एक्स टू, एक्स टू की value minus eight plus M two, M two की वैल्यू थ्री, एम टू के साथ क्या लेंगे, एम टू के साथ लेंगे एक्स वन, एक्स वन की value zero divide by M plus N, M की वैल्यू थ्री है और एन एम वन की वैल्यू थ्री है, एम टू की वैल्यू फाइव और थ्री है, सॉरी एम वन की वैल्यू फाइव है, एम टू की वैल्यू थ्री ली हमने। सोल्व करेंगे इसको हम, ये माइनस का फोर्टी हो जाएगा और ये थ्री इंटू जीरो जीरो हो जाएगा, और जीरो अगर हम इसमें प्लस करते हैं तो वैल्यू सेम रहेंगी, तो यहाँ हो जाएगा एट, एक्स की वैल्यू फिर माइनस फाइव आ रही है। एंड अगर हम वाई की वैल्यू फाइंड करें, वाई के लिए फिर M one y two means five into zero plus M two M two y one, y one की वैल्यू जीरो है, M two y one divide by कितना, m plus n means five plus three, तो पूरा ऊपर ही जीरो आ रहा है अगर, क्योंकि five into zero zero, three into zero zero, zero plus zero zero और ये एट, तो वाई की वैल्यू भी कितनी आ गई जीरो। क्यू पॉइंट कितना हो गया हमारा minus five comma zero. Now अब इन दोनों पॉइंट्स से हम क्या करेंगे, पी क्यू लेंथ फाइंड करेंगे और बी सी लेंथ इन दोनों पॉइंट से फाइंड करेंगे। फिर क्या करेंगे देखो, now P Q कितना होगा हमारा, अगर हमने पी पॉइंट लिया ये minus five comma six and Q point लिया हमने क्या minus five comma zero. Now अब हम इसको सोल्व करेंगे, अगर पी क्यू लेंथ फाइंड करनी है हमें तो वो क्या होगी, x two minus x one, तो इसको अगर हमने x one y one let किया, इसको x two y two let किया, तो क्या होगा x x two minus x one, x two की वैल्यू ये है माइनस एक्स वन, तो इसमें फिर एक और माइनस फाइव आएगा। देखो इस तरीके से, समझ रहे हो ना, ध्यान से समझना है इसको हमने कैसे लिखा है। एक्स टू फिर माइनस, क्योंकि ये फॉर्मूले में होता है, और फिर ये वाली value x one, x one की वैल्यू माइनस फाइव है, इसका whole square plus y two zero फिर माइनस वाई वन का होल स्क्वायर। सोल्व करेंगे इसको तो आ जाएगा minus five plus five whole square plus minus six whole square, कितना हो जाएगा ये ज़ीरो का स्क्वायर और ये सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो ये जाएगा thirty six root thirty six six हो जाएगा हमारा। नाउ अब अगर हमें फाइंड करना है इसमें क्या, बी सी फाइंड करना, तो बी सी फाइंड कर लेते हैं। बी है हमारा ज़ीरो कॉमा सिक्सटीन और सी है हमारा कितना ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। इन दोनों का बी सी अगर हम फाइंड करेंगे तो क्या होगा, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square कितना आएगा, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ये जाएगा sixteen minus sixteen, zero minus sixteen minus sixteen minus sixteen, sixteen का स्क्वायर क्या होता है, तो इसे सिक्सटीन का स्क्वायर लिखेंगे सिंपल, और स्क्वायर से रूट हट जाएगा, स्क्वायर करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, सिक्सटीन। Now अब हम इसमें देखो प्रूफ कैसे करेंगे, वैल्यू जो हमें प्रूफ करनी है। ओके, प्रूफ करने के लिए देखो हमें चाहिए कि P Q is equals to three upon eight B C के इक्वल दिखाना है। तो पी क्यू की वैल्यू तो है ही हमारे पास कितनी, सिक्स। तो अब आपको दिखाना है क्या, अब इसमें आर एच एस अगर हम लें क्या है, three upon eight B C है वो, तो थ्री अपॉन एट, और यहाँ पर क्या बी सी की वैल्यू कितनी आई है, सिक्सटीन। ठीक है, बी सी की वैल्यू सिक्सटीन आई है। कैंसिल करेंगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये जाएगी सिक्स, ये भी सिक्स है, ये भी सिक्स है, बस ये क्या हो गया हमारा इक्वल हो गया। तो L H S R H S के इक्वल हो गया, हैंड्स प्रूव्ड। ओके, बस इसमें मिस्टेक नहीं करनी है आपको, प्लस माइनस में मिस्टेक हो जाएगी इसमें, बस उसी में आपका क्वेश्चन गलत आएगा, जिससे आपको लगेगा कि मेरे आ, मुझे मुझसे नहीं हो रहा क्वेश्चन, तो आपको दोबारा से इसको ट्राई करना है। ओके, अपने अपनी मिस्टेक को फाइंड करना है, और कभी भी अगर आपको मिस्टेक नहीं मिल रही है ना, उस क्वेश्चन को दोबारा करना है आपको, बिल्कुल उसको छोड़ देना है और उसको नए तरीके से दोबारा करना है, तो फिर आपको ज़रूर हो जाएगा क्वेश्चन। कभी भी आजमा कर देख लेना ये ट्रिक। ओके, क्योंकि जब हम मिस्टेक कर देते हैं ना, उसमें फिर हमें मिस्टेक मिलती नहीं है, बहुत टाइम भी लगा देते हैं हम कभी कभी उसे फाइंड करने में, लेकिन फिर भी नहीं मिलती। लेकिन अगर हम उसी क्वेश्चन को दोबारा से करते हैं तो फिर वो सही हो जाता है। ठीक है, तो जब कभी भी ऐसा कुछ हो तो आप उसे दोबारा से करना क्वेश्चन को। ओके, तो देख लेना पहले स्टार्टिंग में मिस्टेक मिल रही है नहीं, नहीं मिल रही तो उसको फिर दोबारा से करना, क्योंकि आपको पता है कि आपका कॉन्सेप्ट ठीक है, आप सही कर रहे हो, बिल्कुल जैसे हमने सीखा है वैसे हम क्वेश्चन को करते जा रहे हैं, फिर भी आंसर गलत आ रहा है, तो फिर वो कैलकुलेशन की मिस्टेक है और कुछ नहीं है। ओके, तो नाउ अब हम करेंगे यहाँ पर question number fourth. Question number fourth में क्या कह रहा है कि find the coordinates of points of trisection of the line segment joining the point six minus nine and origin. Okay, point of trisection find करने हैं, मीन्स कि जो इसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हो। एक लाइन सेगमेंट है हमारे पास, मान लेते हैं ए बी है, इस लाइन सेगमेंट को कुछ पॉइंट है जो इसको ट्राइसेक्ट कर रहे हैं, मीन्स थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। तो बताओ वो कितने पॉइंट्स होंगे। सबसे पहले बात आती है कि वो कितने पॉइंट्स बनाए इसके बीच में, ये थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो जाए, तो टू पॉइंट्स बनाएंगे हम, टू पॉइंट्स बनाएंगे तभी तो थ्री पार्ट्स में डिवाइड होगा। ओके, तो इसको हम क्या ले लेंगे सी, और इसको क्या ले लेंगे डी। Now अब ये कह रहा है कि ट्राइसेक्टो मीन्स सभी पार्ट इक्वल हो, और सभी पार्ट इक्वल हो तो उनका ratio one ratio one ratio one होगा। ये वाला रेशो वन, ठीक है, ऐसे ये वाला रेशो वन, और ये वाला भी वन, ऐसे हम ले लेते हैं, अंडरस्टूड होता है। नाउ अब हम क्या करेंगे इसमें, अगर हमें सी पॉइंट फाइंड करना और हमने सी को क्या माना है, आप एक्स वन वाई वन मतलब लेट कर सकते हो, या फिर अगर आप इसको x one y one let कर चुके हो, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, ऐसे मिस्टेक मत करना कि इसको एक्स वन तो इसको वाई टू लेट कर लिए, नहीं ऐसा नहीं करेंगे हम। एक्स वन है तो उसके साथ वाई वन है, एक्स टू है तो उसके साथ वाई टू है, मिस्टेक हो जाती है भी। इसको अगर हम क्या कर रहे हैं, एक्स डैश मान लेते हैं, ओके, और वाई डैश मान लेते हैं। ये रिप्रेजेंटेशन और कुछ नहीं है, आप कुछ भी लेट कर सकते हो, इनकी जगह एम एन लेट कर सकते हो। यहाँ पर हमने इसको रेशियो को देखो, अब हमें सी पॉइंट फाइंड करना है अगर, और इसको देखो डी को भूल जाएं हम, तो क्या हो जाएगा, एम वन कितना हो जाएगा हमारा, वन हो जाएगा, और अगर हम डी को भूल जाएं तो ये वन और वन टू रेशियो हो जाएगा, इसका मीन्स एम टू कितना हो जाएगा हमारा टू। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फोर पॉइंट सी के लिए, फोर पॉइंट सी सी के लिए ये होगा हमारा। तो अब हम क्या करेंगे इसमें, अगर हमें सी पॉइंट फाइंड करना है, एक्स डैश क्या होगा, M one X two, M one X two plus M two X one. बार बार लिखोगे फॉर्मूले को तो अपने आप ही लर्न हो जाएगा, कभी नहीं भूलोगे। ओके, फॉर्मूला करने की, फॉर्मूला को लर्न रखने की बेस्ट ट्रिक यही है कि आप उसे क्वेश्चन में बार बार रिपीट करो, बार बार रिपीट करोगे अपने आप ही वो क्वेश्चन आपको लर्न हो जाएगा। यहाँ पर करेंगे अब हम एक्स डैश की वैल्यू क्या, एम वन कितना होगा हमारा, एम वन वन होगा, एक्स टू क्या होगा हमारा जीरो प्लस एम टू क्या होगा हमारा टू होगा, एक्स वन क्या होगा हमारा सिक्स होगा, divide by M one plus M two क्या होगा वन प्लस टू होगा। सोल्व करेंगे तो कितना आएगा ये जीरो प्लस टू सिक्स है ट्वेल्व और अपॉन में थ्री, तो एक्स डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर। Now अब अगर हमें वाई डैश फाइंड करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, M one Y two plus M two Y one और divide by M one plus M two करेंगे। तो वाई डैश की वैल्यू क्या होगी, एम वन अगर हमने वन लिया है, वाई टू की वैल्यू ज़ीरो ले रहे हैं, प्लस एम टू की वैल्यू हमने क्या लिया टू लिए है, वाई वन की वैल्यू क्या ले रहे हैं हम, वाई वन की वैल्यू माइनस नाइन ले रहे हैं, divide by M one plus M two कर रहे हैं तो वन प्लस टू कर रहे हैं। वाई डैश कितना आ रहा है हमारा, ये जीरो हो जाएगा, टू इंटू नाइन और वो भी माइनस का है तो माइनस का एट्टीन हो जाएगा, डिवाइड बाय थ्री हो जाएगी माइनस की सिक्स वैल्यू। तो ये हो गया हमारा सी पॉइंट। तो सी पॉइंट हो गया हमारा क्या, four comma minus six. Now अब अगर हमें पॉइंट फाइंड करना है क्या, डी, तो डी के लिए क्या करेंगे, डी को हम लेट कर लेते हैं कि डी के कोऑर्डिनेट्स क्या है, एक्स डबल डैश और वाई डबल डैश। ओके, इसके कोऑर्डिनेट्स अगर हमने एक्स डबल डैश और वाई डबल डैश लेट किए हैं तो एक्स डबल डैश की वैल्यू फिर वही होगी हमारी, फॉर्मूला यूज़ करेंगे M one X two plus M two X one divide by m one plus m two. Okay, y के लिए, वाई डबल डैश के लिए m one y y two plus m two y one और divide by m one plus m two. Okay, x double dash कितना होगा, एम वन, एम वन की वैल्यू कितनी, एम वन की वैल्यू क्या है वन। क्या एम वन की वैल्यू इस बार भी वन रहेगी? नहीं, इस बार एम वन की वैल्यू क्या होगी, देखो अब सी को भूल जाना है आपको, तो एम वन की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, ये टू होगी वन, या फिर या फिर या फिर इसमें लगा सकते हैं हम क्या, mid point formula. अब कैसे लगा सकते हैं mid point formula, देखो सी तो आ गया हमारे पास, सी के लिए सी और बी के लिए डी मिड पॉइंट होगा क्योंकि वन रेशियो वन आ रहा है, तो डी हम डायरेक्ट भी फाइंड कर सकते हैं। कैसे, मत करो आप सेक्शन फॉर्मूला यूज़, आप सी को पॉइंट लेट करके, मतलब सी और बी के बिटवीन डी को मिड पॉइंट लेट करके आप इसको फाइंड कर सकते हैं। कैसे, ऐसे भी फाइंड कर सकते हो कि अगर हम ऐसे करते तो सिंपल क्या रखते, एम टू की वैल्यू इस बार टू, एम वन की वैल्यू टू रखते और एम टू की वैल्यू वन रखते, तो एम टू इस बार के एम वन क्या होगा, इस बार एम वन क्या होगा टू होगा और एम टू क्या होगा हमारा वन होगा। तो एम वन की वैल्यू टू, एक्स टू की वैल्यू क्या, एक्स टू की वैल्यू क्या, एक्स टू की वैल्यू ये रही जीरो हमारी, प्लस एम टू की वैल्यू क्या वन और एक्स वन की वैल्यू क्या है हमारी, ये रही एक्स वन की value six, divide by m one plus m two करेंगे तो आएगा टू प्लस वन, तो एक्स डैश कितना, एक्स डबल डैश कितना हो जाएगा जीरो और ये सिक्स डिवाइड बाय थ्री, ये वैल्यू हो जाएगी टू। फिर y double dash m one, m one कितना होगा हमारा, एम वन है हमारा टू, वाई टू कितना है, वाई टू है हमारे पास कितना, ये रहा जीरो प्लस एम टू की वैल्यू वन ली है हमने और वाई वन क्या है हमारा, ये वाई वन है माइनस नाइन डिवाइड बाय कितना टू प्लस वन, तो वाई डबल डैश कितना हो जाएगा जीरो, ये माइनस नाइन अपॉन थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस थ्री। ओके, तो पॉइंट क्या आ रहा है हमारे, तो इस डी के पॉइंट आ रहे हैं हमारे क्या टू कॉमा माइनस थ्री। लेकिन ये जो पॉइंट हमने फाइंड किया है इसको हम mid point formula से भी कर सकते हैं। तो mid point formula किया था हमने, क्या होता है mid point formula, x one plus x two divide by two, y one plus y two divide by two. तो देखो अगर हम सी और डी, सी और बी को लेते हैं, सिर्फ इसको भूल जाते हैं, तो सी और बी के लिए डी मिड पॉइंट है, क्यों, क्योंकि इसका रेशियो सेम आ रहा है। रेशियो सेम कब होता है, जब ये वैल्यू इसके इक्वल होगी तो डी मिड पॉइंट है। सिंपल सी बात है कि अगर हम इसमें यहाँ पर सी है हमारा जिसकी वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं क्या, four comma minus six, D और ये हमारा बी जीरो कॉमा जीरो और हमें डी फाइंड करना है और डी का रेशियो वन रेशियो वन है, तो इसका मीन्स डी मिड पॉइंट है। और इस मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स अगर हमें फाइंड करने हैं, इसको हमने x double dash y double dash लिया है, तो इसको x one y one let कर लो, इसको x two y two let कर लो। mid point formula होता है x is equals to x one plus x two divide by two, y is equals to y one plus y two divide by two. लेकिन हम एक्स डबल डैश लिख रहे थे, x double dash y double dash, तो एक्स डबल डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स वन की value four plus x two की value zero divide by two, आ गया कितना two, four divide by two कितना आ गया टू आ गया ना।
And y double dash y one plus y two, तो वाई वन की value minus six, y two की value zero divide by two, तो वाई डबल डैश कितना हो जाएगा minus six divide by two, तो हो जाएगा टू थ्री जो सिक्स, वाई डबल डैश हो जाएगा माइनस का थ्री। तो देखो अभी भी तो टू कॉमा माइनस थ्री आ रहा है, पहले भी टू कॉमा माइनस थ्री आ रहा था ये पॉइंट, पहले भी ये टू कॉमा माइनस थ्री आ रहा था, तो ऐसे भी हम फाइंड कर सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। ओके, एग्जाम में ये भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसमें हम। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कह रहा है कि line segment joining this and this is divided in the ratio one ratio three at point P, the points where the line segment A B intersect the y axis, calculate the value of A, calculate the coordinates of P। देखो क्वेश्चन को सबसे पहले क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग सबसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप क्वेश्चन को समझ ही नहीं पाए तो क्वेश्चन आप करोगे कैसे। तो यहाँ पर a line segment joining A and B, एक लाइन सेगमेंट ज्वाइन करती है ए और बी को, तो ए और बी को अगर हम ज्वाइन कर लेते हैं, ए की value minus one comma five upon three and B की वैल्यू क्या है हमारी ए कॉमा फाइव। ओके, कह रहा है कि इस divide in the ratio P at point P, P से डिवाइड हो रहा है किस रेशो में, वन रेशो थ्री में। At P the point where the line segment A B, where the line segment A B intersect the y axis, ठीक है, तो ये कह रहा है कि the point at point at P the point where the line segment A B intersect the y axis, ये P ऐसा पॉइंट है जहाँ पर क्या कह रहा है कि ये किसको इंटरसेक्ट करती है, जहाँ पर ये किसको इंटरसेक्ट करती है, वाई एक्सिस को। अगर ये वाई एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रही है तो वाई एक्सिस पर कट करेगी तो क्या होगी, एक्स की वैल्यू जीरो होगी, क्योंकि वाई एक्सिस पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है। तो इसमें जो पॉइंट होगा जीरो कॉमा वाई की फॉर्म में हो जाएगा हमारा। ओके, ये हो जाएगा सिंपल। तो अभी कह रहा है calculate the A and calculate the coordinate of P, तो ए और पी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं। तो ये क्वेश्चन, ये हमने पॉइंट कैसे लिखा है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कि हमने इस पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स कैसे गिवन किए हैं। तो ये आपको सिंपल बताया है हमने कि क्या होता है कि अगर कोई भी लाइन वाई एक्सिस पर कट कर रही होगी तो वहाँ पर क्या होगा, एक्स की वैल्यू तो जीरो ही होगी, क्योंकि वाई एक्सिस पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है, लेकिन वाई की वैल्यू कुछ भी हो सकती है जिसको हमने वन लेट कर लिया सिर्फ। अब देखो अगर हम जीरो को लें, ये एक्स वन और एक्स टू लें, तो बस इससे हमारा क्या हो जाएगा x one y one, formula वही लगेगा इसमें, इसे एक्स और वाई ले रहे हैं अगर हम, और ये एक्स टू वाई टू, इसको अगर हम क्या ले रहे हैं एम वन और इसको एम टू, तो क्या होगा इसमें हमारा, तो सिंपल इसमें एक्स is equals to क्या होगा m one x two plus m two x one और divide by m one plus m two. X की वैल्यू क्या है जीरो, एम वन कितना है वन, एक्स टू कितना है ए प्लस एम टू कितना है थ्री, एक्स वन कितना है minus one divide by m one और एम टू का सम कितना है वन प्लस थ्री, तो कितना हो जाएगा हमारा जीरो, ये हो जाएगा जीरो वन प्लस थ्री और ये ए ये माइनस थ्री, ये पूरा जीरो और ये ए माइनस थ्री और माइनस थ्री इधर आएगा तो ये प्लस का थ्री इक्वल्स टू ए, ए की वैल्यू हो जाएगी क्या थ्री। सिंपल। ऐसी अब हमें y find करना है, तो y के लिए हम क्या करेंगे, y is equals to क्या होगा, y भी इक्वल्स टू क्या होगा, m one y two plus m two y one, तब तो ये रट गया होगा आपको m one plus m two. तो y is equals to क्या करेंगे, एम वन की वैल्यू वन, वाई टू की वैल्यू क्या लेंगे फाइव, प्लस एम टू की वैल्यू क्या लेंगे थ्री, और वाई वन की वैल्यू क्या लेंगे five upon three, divide by m one plus m two भी करना है हमें, तो कितना हो जाएगा वन प्लस थ्री। यहाँ से थ्री से थ्री कैंसिल, ऊपर क्या बचेगा हमारे पास फाइव प्लस फाइव और डिवाइड बाय फोर, ये कितना हो जाएगा ten divide by four, value आ जाएगी फाइव अपॉन टू। तो बस ए की वैल्यू ये हो गई हमारी फर्स्ट पार्ट का आंसर, और y की वैल्यू ये हो गई। तो p coordinates क्या होंगे, तो p के कोऑर्डिनेट्स होंगे zero comma five upon two, या फिर इसे मिक्स फ्रैक्शन में टू वन अपॉन टू भी तो लिख सकते हैं। तो हमें टू वन अपॉन टू की फॉर्म में लिखा है, आप इसको ऐसे भी लिख लिख दोगे अगर एग्जाम में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, करेक्ट होगा आपका। ओके, तो ये हो गया हमारा question number five. Question number six देखते हैं अब हम इसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि in what ratio is the line joining A and B divided by x axis. तो इस टाइप के क्वेश्चन भी हमने बहुत सारे किए हैं, जब एक्स एक्सिस डिवाइड करती है किसी लाइन को या वाई एक्सिस करती है तो उस कंडीशन में क्या करना है। तो उस कंडीशन में हमें सबसे पहले उसके पॉइंट देखने क्या होंगे। तो ए और बी लाइन को एक्स एक्सिस अगर डिवाइड करती है, ए और बी को, ए के कोऑर्डिनेट्स क्या है हमारे zero comma three and four comma minus one, zero comma three and four comma minus one. तो ये जीरो कोमा थ्री और फोर कोमा माइनस वन, इसको कौन डिवाइड करता है, इसको एक पॉइंट पी डिवाइड करता है एक्स एक्सिस पर, मतलब एक्स एक्सिस को कट कर रही है, और एक्स एक्सिस पर कोई भी लाइन कट करती है तो उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं हमारे एक्स कोमा जीरो होते हैं। अगर एक्स एक्सिस पर ये लाइन जा रही है तो एक्स पर क्या होंगे कोऑर्डिनेट्स, एक्स कोमा जीरो होंगे, क्योंकि वाई की वैल्यू ऑलवेज जीरो होगी। बस रेशियो फाइंड करने के लिए हमें कोई भी एक पॉइंट चाहिए इन दोनों में से, तो जो भी हमारे पास गिवन है उसकी हेल्प लेंगे हम। इसको अगर हम वाई लेट कर रहे हैं, ये एक्स वाई है, तो इस वाई की हेल्प से हम रेशियो फाइंड कर लेंगे। कैसे करते हैं कि y is equals to क्या होगा हमारा एम वन, इसको अगर हमने क्या लिया एक्स वन वाई वन और इसको क्या लिया है x two y two let किया है, तो क्या होगा m one y two plus m two y one divide by m one plus m two. Y ये ज़ीरो है equals to m one find करना है, वाई टू की वैल्यू है minus one plus m two, m two की वैल्यू फाइंड करनी है, वाई वन वाई वन की वैल्यू है three divide by m one plus m two कितना है हमारा फाइंड करना है। एम वन और एम टू इधर मल्टीप्लाई में जाएंगे तो पूरा जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस एम वन और ये plus three m two. Now minus m one इधर आएगा plus m one equals to three m two, m one और एम टू कितना हो जाएगा थ्री और रेशियो वन। ओके, ये हो जाएगा हमारा थ्री रेशियो वन। Now अब हम क्या करेंगे इसमें, अब हम इसमें फाइंड करेंगे, रेशियो तो हो गया हमारा एम वन और एम टू, मतलब थ्री रेशियो वन हो गया है। और क्या फाइंड करना है इसमें, और इसमें फाइंड करने के लिए कह रहा है कि write the coordinates of the point where A B intersect the X axis, जहाँ ये एक्स एक्सिस इंटरसेप्ट कर रही है इसको, ठीक है, लाइन को, वो उस पॉइंट पी के नाम भी बता दो। हमने पी नाम दे दिया इसको। तो मीन्स इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए कह रहा है, तो एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे इसमें। ओके, तो रेशियो तो हमारा थ्री रेशियो वन आ गया। एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए फिर हम एक्स is equals to क्या लगाएंगे, M one X two plus M two X one लगेगा ये सेक्शन फॉर्मूला ही सभी जगह। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा M one plus M two, X की वैल्यू कितनी, एक्स ही है, एम वन की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है थ्री, क्योंकि थ्री रेशियो वन आ गया ना, तो थ्री, एक्स टू की value four plus M two की वैल्यू कितनी वन, एक्स वन की वैल्यू कितनी zero, divide by M one plus M two कितना हो गया three plus one. X is equals to हो जाएगा थ्री फोर से twelve, one into zero zero, और जीरो किसी में प्लस करेंगे सेम वैल्यू रहेगी फोर, ये हो जाएगी एक्स की वैल्यू फोर थ्री से ट्वेल्व। ओके, ये हो गया एक्स की वैल्यू थ्री, तो इस जो पॉइंट होगा हमारा वो हो जाएगा थ्री कोमा ज़ीरो। सिंपल है बिल्कुल क्वेश्चन, तो क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और कॉन्सेप्ट पर चलना है आपको और कैलकुलेशन का ध्यान रखना है। ये तीन चीज़ें हैं आपके पास, तो बस आप कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। नेक्स्ट देखते हैं इसमें अब हमारा सही आ रहा है बिल्कुल, देखो थ्री रेशियो वन और थ्री कोमा ज़ीरो। नेक्स्ट करेंगे इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है हमारा, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में इस तरीके से फिगर गिवन किया है हमें, और क्या कह रहा है इसमें, ये सी पॉइंट गिवन किया है एक, यहाँ पर ये ए है हमारे पास, ये है हमारे पास क्या बी, और ये ओ, एंड ये क्या कह रहा है इसमें, ये वाई एक्सिस एक्स एक्सिस को शो किया गया है। ये कह रहा है कि the point of the segment A B, the point mid point of the segment A B, segment A B का मिड पॉइंट है सी। ओके, तो write down the coordinates of A and B. कैसे निकालें हम, कुछ भी नहीं दिया है बी में तो, लेकिन हमें एक्सिस तो गिवन किए हैं ना उन्होंने, एक्सिस गिवन किए हैं, तो देखो ये एक्स एक्सिस है अगर, तो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे एक्स कोमा जीरो, और ये अगर वाई एक्सिस है तो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे zero comma y. Okay, now अगर ये नीचे की तरफ है वाई, तो ये वाई की वैल्यू माइनस की आएगी, ये प्लस की आएगी। कैसे करेंगे इसको अब सिंपल, अगर ये सी मिड पॉइंट है फिर तो सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल हो गया इसका। कैसे, mid point formula क्या होता है, x is equals to x one plus x two divide by two and y is equals to y one plus y two divide by two. Means ये एक्स क्या है हमारा, ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है। किसी को भी x one y one let कर लो, इसको x one y one let किया आपने तो इसको x two y two let कर लो।
बस सोल्व करना है। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, x one zero plus x, zero plus x divide by two, x की वैल्यू हो जाएगी एक्स अपॉन टू, सॉरी यहाँ पर एक्स की, यहाँ पर है हमारी वैल्यू फोर, तो यहाँ पर रखेंगे फोर, यहाँ फोर रखेंगे तो ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट और यहाँ जीरो प्लस एक्स, एक्स तो एट आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई एट। वाई की जगह क्या रखेंगे हम, वाई की जगह रखेंगे minus three, okay. Y one क्या है हमारा, वाई वन वाई है, प्लस वाई टू क्या है, जीरो है, divide by two, two three से कितना हो जाएगा माइनस सिक्स वाई। ये वैल्यूज आएंगी, एक्स की वैल्यू एट और वाई की वैल्यू माइनस सिक्स हो गई हमारी। तो इसका मीन्स ए के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, एक्स की वैल्यू क्या है एट, तो एट कोमा जीरो देखो प्लस का आ रहा है, और बी की वैल्यू जीरो कोमा और वाई की वैल्यू माइनस में आ रही है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था ये तो हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें अब हम A B, A B is the diameter of a circle with centre C, if A given क्या है, find the length of the radius A C. तो length of the radius A C find करनी है हमें क्वेश्चन नंबर एट्थ में, एंड फाइंड करना coordinate of B. A B एक डायमीटर गिवन किया है सर्कल का, सर्कल का एक डायमीटर गिवन किया है ए बी, ओके। इसको ए इसको बी अगर हम लेट कर रहे हैं, और क्या कह रहा है इसमें कि सेंटर सी गिवन किया है, इसका सी सेंटर है, इसके कोऑर्डिनेट्स भी गिवन किए हैं टू कोमा माइनस फाइव है, माइनस टू कोमा फाइव, तो माइनस यहाँ लगाएंगे minus two comma five. And B के कोऑर्डिनेट्स गिवन किए हैं, ए के ए के गिवन किए हैं थ्री कोमा माइनस सेवन। ये कह रहा है कि बी के कोऑर्डिनेट्स बताओ और इसके रेडियस भी बताओ। रेडियस तो बता देंगे हम कैसे, ये रेडियस ही तो होगी हमारी, ये हमारी क्या होगी रेडियस होगी, तो ये लेंथ बता दो ए सी। बी के कोऑर्डिनेट्स भी हम बता सकते हैं, क्यों, देखो अगर ये सी हमारी सेंटर है, सी हमारा सेंटर है, तो ये क्या होगा ए सी और ये हमारा बी सी, दोनों सेम होंगे, हमारे सेम लेंथ होगी क्योंकि रेडियस है, और रेडियस है तो रेशियो हमारा सेम होगा। मीन्स अगर ये सेम लेंथ है तो रेशियो हमारा सेम होगा, तो इसका मीन्स सी मिड पॉइंट होगा ए बी के लिए, सी is mid point. तो राइटिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छा ही है हमारी, ठीक है। तो इस ठीक है, तो समझ जाना ये यहाँ क्या लिखा है मिड पॉइंट, ओके। तो C is mid point of A B, then C के कोऑर्डिनेट्स अगर हम इसको क्या लेट कर लेते हैं, x two y two let कर लेते हैं, और ये हमारा एक्स वन वाई वन है और ये एक्स और वाई है। Then हमारा बी के कोऑर्डिनेट्स कैसे फाइंड होंगे, देखो mid point formula use करेंगे, एक्स इक्वल्स टू क्या होता है x one plus x two divide by two. X की value minus two equals to x one की वैल्यू हमने थ्री ली है, प्लस एक्स टू हमें फाइंड करना, divide by two, two two ज़ा फोर हो जाएगा, माइनस का four equals to three plus x two, three इधर आकर क्या हो जाएगा माइनस का three is equals to x two, और ये कितना हो जाएगा माइनस का seven equals to x two, okay.
नाउ अब हमें इसका सेकंड वाला करना है, तो y is equals to क्या होगा, y one plus y two divide by two. Y की वैल्यू क्या है हमारी five equals to y one कितना है हमारा, वाई वन है minus seven plus y two कितना है हमारा फाइंड करना है, और divide by y one y है हमारा ओ डिवाइड बाय टू। अब टू फाइव से टेन होगा equals to minus seven plus y two, ये हो जाएगा ten plus seven equals to y two, तो ये हो जाएगा seventeen equals to y two. Okay, B के कोऑर्डिनेट्स हो गए हमारे क्या, minus seven comma seventeen, minus seven comma seventeen हो गई ये बी के कोऑर्डिनेट्स। Then हम ए सी या फिर बी सी में से कोई भी एक डिस्टेंस ले सकते हैं, दोनों ही सेम आने वाले हैं हमारे, तो हम क्या कर लेते हैं ए सी फाइंड कर लेते हैं। तो अगर हम ए सी फाइंड करते हैं, जैसे कि आ गया three comma minus seven and, क्योंकि अगर हमें सबसे पहले डिस्टेंस ही फाइंड करना था तो सबसे पहले हम ए सी लेते हैं और इसका डिस्टेंस फाइंड करके दिखा देते हैं। ए डिस्टेंस फॉर्मूला आपको पता ही है, इसको एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू अगर हमने लेट किया तो ए सी क्या होगा हमारा, ए सी होगा अंडर रूट में x two minus x one, x two minus x one का whole square plus y two minus y one, फिर देखो माइनस है पहले से इसमें एक और माइनस तो प्लस सेवन कितना हो जाएगा, माइनस का फाइव होल स्क्वायर, ये ट्वेल्व का स्क्वायर थर्टीन आने वाला है इसका आंसर। क्यों, क्योंकि ट्वेल्व फाइव ट्वेल्व और फाइव और थर्टीन ट्रिपलेट है, ये ट्वेंटी फाइव और ये वन फोर्टी फोर, ये कितना जाएगा वन सिक्सटी नाइन और ये जाएगा थर्टीन, हो गया लो लेंथ आ गई, ठीक है थर्टीन यूनिट। तो यूनिट लिख देंगे हम इस टाइप से कि हमें नहीं पता है सेंटीमीटर मीटर में किस में है, अगर गिवन किया है तो हम इसमें यूनिट भी लगा सकते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा कोऑर्डिनेट्स ऑफ बी क्या हो गए, तो बी के कोऑर्डिनेट्स तो ये हो गए हमारे एंड लेंथ हो गई थर्टीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है। इसमें देखो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में क्या कह रहा है कि find the coordinates of the centroid of the triangle A B C whose vertices. तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, x one plus x two plus x three divide by three, ये तो होते हैं सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स। ये तो हमने स्टार्टिंग में इसका ए बी सी आपको डिफाइन किया था, इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं हमारे, अगर हम इसका एक सेंट्रोइड ले रहे हैं तो उसका सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे हमारे, एक्स और वाई लिया है हमने, इसको क्या लेट कर रहे हैं हम एक्स वन वाई वन, इसको एक्स टू वाई टू और इसको एक्स थ्री वाई थ्री। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, x one plus x two plus x three और डिवाइड बाय थ्री। एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, एक्स वन मतलब minus one plus x two means one plus x three means five divide by three. X की वैल्यू क्या आ रही है, ये कैंसिल हो रहा है फाइव अपॉन थ्री, ये आ रही है एक वैल्यू हमारी। ऐसे ही अगर हम y की वैल्यू फाइंड करें इसमें तो y क्या होगा हमारा, y one plus y two plus y three और डिवाइड बाय थ्री।
ओके, तो ये हो गया वाई वन, वाई वन क्या है हमारा थ्री प्लस वाई टू क्या है हमारा minus one plus y three क्या है वन डिवाइड बाय थ्री, तो ये कितना हो जाएगा थ्री, ये plus minus minus one plus one cancel हो जाएगा, थ्री डिवाइड बाय थ्री हो जाएगा वन। इसका मीन्स सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स आ रहे हैं फाइव वन थ्री वन, ठीक है। सेंट्रोइड, सेंट्रोइड कहते किसे हैं, तो सेंट्रोइड किसे कहते हैं कि अगर हम यहाँ पर क्या करें मीडियंस ड्रॉ करें, ए से भी मीडियन ड्रॉ करें, मीडियन मीन्स कि ए से ए वर्टेक्स से अपोजिट साइड पर हम क्या करते हैं इसको बाइसेक्ट कर दें अपोजिट साइड को। ओके, तो मीडियन किसे कहते हैं हम कि जो साइड को बाइसेक्ट करती है हमारी। तो ए से क्या कर दें इस साइड पर एक लाइन ड्रॉ करें जिसको बाइसेक्ट कर दें, ऐसे ही यहाँ से बी से भी ये इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगी, तो इनके मीडियंस, इन्हें कहते हैं मीडियंस का इंटरसेक्शन पॉइंट, ठीक है। तो मीडियंस का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है उसी को क्या कहते हैं सेंट्रोइड कहते हैं। तो ये होता है हमारा सेंट्रोइड। ये हो गया हमारा फाइव अपॉन थ्री और वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसमें अब हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन, कह रहा है mid point of the line segment joining this this this, find the values of A B C. क्या कह रहा है अब इसमें, mid point of the line segment joining this and this is two comma minus two. तो मिड पॉइंट वाला क्वेश्चन है, सिंपल। क्या कह रहा है कि इन दोनों लाइन सेगमेंट को ज्वाइन करने वाले जो मिड पॉइंट है उससे कोऑर्डिनेट्स क्या है, इन दोनों लाइन को ज्वाइन करने वाले लाइन को ज्वाइन करने वाले का मिड पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स से बनने वाली लाइन का जो मिड पॉइंट है वो ये है। ओके, तो ये है हमारा minus four comma three b और यहाँ पर मिड पॉइंट है हमारा टू कॉमा माइनस टू है। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाएंगे, सॉल्व हो जाएगा बस। कॉम्प्लिकेटेड वैल्यू बना रखी है खामों का, है कुछ भी नहीं, डरा रहा है, तो डरना नहीं है, सिंपल। अगर हम इसमें लगाएंगे मिड पॉइंट फॉर्मूला, इसको x one y one let कर रहे हैं, इसको x two y two let कर रहे हैं, और ये एक्स और अगर वाई है तो क्या होगा हमारा x is equals to x one plus x two divide by two होगा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स वन कितना four a plus x two कितना minus four divide by two, x is equals to कितना हो जाएगा four a minus four divide by two, और एक्स की जगह क्या रखेंगे टू रखेंगे, यहाँ पर टू रखेंगे, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा equals to four a minus four, four इधर लेके आएंगे तो प्लस का फोर हो जाएगा इक्वल्स टू फोर ए, ये कितना हो जाएगा eight equals to four a, divide कर देंगे टू, ए की वैल्यू टू। Now और बी की वैल्यू फाइंड करने के लिए वाई की वैल्यू यूज़ करेंगे, y is equals to y one plus y two divide by two, y की जगह क्या करेंगे हम, वाई की जगह माइनस टू ए रख लेंगे, कितना हो जाएगा वाई वन, वाई वन कितना हो जाएगा two b minus three plus y two कितना हो जाएगा three b divide by two, two इधर कर लेंगे माइनस फोर ए हो जाएगा equals to two b three b five b और ये माइनस थ्री। अब फाइव बी इधर लेके आएंगे ये ए बी होना चाहिए ना वैसे, देखो इसमें वाई की वैल्यू क्या है, ए में आ रही है, अच्छा ए की फॉर्म में आ रही है, अगर ए की फॉर्म में आ रही है तो फिर इसको हमें ए की वैल्यू भी रखनी पड़ेगी इसमें, लेकिन टेंथ क्वेश्चन है ना, minus four comma two comma minus two a है, ठीक है, फिर यहाँ पर है टू बी माइनस थ्री और minus two a, yes three b ये है। तो हम इसमें क्या कर लेंगे, ए की वैल्यू रख लेंगे जो हमने फाइंड की है। ए की वैल्यू क्या रखी है टू, तो यहाँ ए की वैल्यू टू रखेंगे, minus five b equals to minus three, कितना हो जाएगा minus eight, minus five b equals to minus three, minus five b कितना हो जाएगा हमारा माइनस थ्री प्लस एट, और minus five b equals to कितना हो जाएगा फाइव, और बी की value five divide by minus five, और ये हो जाएगी बी की value minus one. Okay, b की वैल्यू हो गई माइनस वन हमारी। तो सिंपल इस टाइप से आप कर सकते हो क्वेश्चन, इसी टाइप के क्वेश्चन है हमारे। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में देखो इसी टाइप के क्वेश्चन दिया है। इसने भी कहा कि mid point of the line segment, इन दोनों लाइन सेगमेंट का जो मिड पॉइंट है two a four and one two a plus one, इनका जो मिड पॉइंट है वो क्या दे रखा है, सॉरी ये मिड पॉइंट है किसका, minus two comma two b का मिड पॉइंट ये है हमारा, इज ये कहा है ना इसने, तो लैंग्वेज में देखो इसने ये कहा है कि इन दोनों का मिड पॉइंट ये है। तो बस अब इसमें भी वही करेंगे हम, क्या इसको एक्स वन वाई वन, इसको एक्स टू वाई टू और ये एक्स वाई। तो एक्स is equals to क्या होता है, x one plus x two divide by two होता है। एक्स की वैल्यू वन है इक्वल्स टू एक्स वन की वैल्यू टू ए है प्लस एक्स टू की वैल्यू है minus two divide by two, two इधर आकर मल्टीप्लाई में तो टू वन ज़ा टू, ये two a minus two, minus two इधर आकर प्लस का टू हो जाएगा इक्वल्स टू टू ए, ये four equals to two a, और यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी जाएगी, टू से डिवाइड कर देंगे फोर को तो टू, एंड बी की वैल्यू भी देखेंगे हम इसमें फाइंड करेंगे वाई की हेल्प से, y is equals to y one plus y two divide by two होता है। वाई की वैल्यू ये है two a plus one equals to y one क्या है हमारा, ये वाई टू है, वाई वन की वैल्यू क्या है फोर प्लस वाई टू की वैल्यू क्या है two b divide by two करेंगे इसमें हम। ओके, तो ये वाई वन और ये y two two b, two से इधर मल्टीप्लाई कर देंगे या फिर यहाँ पर वैल्यू रख लेंगे क्या ए की, ए की वैल्यू रखी हमने टू जो हमने फाइंड कर चुकी है हम, four plus two b equals to two, and ये कितना जाएगा टू टू ज़ा four one five equals to four plus two b divide by two, two five ज़ा ten equals to four plus two b, four इधर माइनस कर देंगे तो six equals to two b, क्योंकि फोर इधर आकर माइनस हो जाएगा, टू से डिवाइड कर देंगे तो थ्री, तो ये आ गई ए और बी की वैल्यूज़। ओके, तो गाइस अभी के लिए इतना रखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में इसको कंप्लीट करेंगे। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, यही हमारे लिए आपकी तरफ से क्या होगा, गुरु दक्षिणा जिसे कहते हैं, ठीक है, ये हमारी फीस होगी, बस आप ऐसा समझ सकते हैं। Okay, thank you.